हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मैनाक और आप सबके लिए लेके आया हूं सपनों का घर का और एक फ्रेश एपिसोड जिसमें हम लोग बात करेंगे एक 1500 स्क्वायर फीट का East Facing building plan के बारे में और हम लोग देंगे आपको vastu टिप और इंजीनियरिंग टिप भी। तो उसी के साथ आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग ऑब्जर्व करेंगे कि आपका जो रोड है, रोड आपका यहाँ पे है आपका East Facing. तो East Facing यहाँ पे रोड है, यहाँ पे आपका पोर्टिको नॉर्थ ईस्ट में है। तो पोर्टिको का साइज़ है आपका यहाँ पे नौ fourteen feet into fifteen feet ten inches. तो यहाँ पे आपका फोर व्हीलर और टू व्हीलर दोनों आ जाएंगे। यहाँ पे अगर आप फोर्टीन फीट है तो यहाँ पे चार फीट छोड़ भी देंगे तो दस फीट यहाँ पे हो जाएगा। तो दस फीट में आपका यहाँ पे एक फोर व्हीलर और आपका चार से पाँच आपका टू व्हीलर यहाँ से यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे अभी देख सकते हैं साउथ ईस्ट कॉर्नर में आपका किचन कम डाइनिंग है sixteen feet six inch into nine feet six inch का। उसके बाद यहाँ पे आपका स्टेयरकेस है साउथ में। उसके बाद आपका यहाँ पे मास्टर बेडरूम है साउथ West में। तो साउथ West में आपका यहाँ पे मास्टर बेडरूम है और मास्टर बेडरूम का size sixteen feet into fifteen feet है, जो कि काफ़ी यहाँ पे बड़ा मास्टर बेडरूम है। उसके बाद यहाँ पे आपको टॉयलेट कम ड्रेसिंग एरिया यहाँ पे आपको मिल रहा है और यहाँ पे आपको और एक बेडरूम मिल रहा है जो कि आपका eleven feet nine inch into fifteen feet का साइज़ है। और यहाँ पे वेंटिलेशन की बात करें तो पीछे भी आप देख सकते हैं, पीछे भी काफ़ी यहाँ पे स्पेस छोड़ा गया है। जिस प्लॉट देख सकते हैं फोर्टी फीट सिक्स इंच है, यहाँ पे साइड में थोड़ा सा कर्व है फिफ्टी वन फीट टेन इंच, इधर फिफ्टी वन फीट नाइन इंच और सामने thirty seven feet seven inch. तो सामने तीन फीट और इधर से भी आपका यहाँ पे two feet five inches, three feet four inches, तो काफ़ी स्पेस यहाँ पे छोड़ा गया है, वेंटिलेशन का कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पे vastu के बारे में थोड़ा सा बात करते हैं। अभी देखिए किचन तो अभी बेस्ट पोजीशन में है vastu के हिसाब से। अभी ये जो टॉयलेट है तो यहाँ पे vastu के हिसाब से तो टॉयलेट नहीं रखना चाहिए आपका किचन के बगल में। और टॉयलेट का जो पोजीशन है वो भी देख लेते हैं। जो टॉयलेट का पोजीशन है east of south east, east of south east हो सकता है या तो West ऑफ नॉर्थ West हो सकता है। तो टॉयलेट अगर हम लोग का इधर से अगर हम लोग इसको मान लीजिए आपको बेस्ट पोजीशन में रखना ही है टॉयलेट को, तो हम लोग इसको अगर शिफ्ट कर दें यहाँ, ये वाला टॉयलेट को अगर इधर शिफ्ट कर दें और, और जो स्टेयरकेस है, स्टेयरकेस को अगर हम लोग इधर शिफ्ट कर दें तो ऐसे करके हम लोग का हो सकता है कुछ अरेंजमेंट कि स्टेयरकेस को हम लोग बस नीचे ले आएँ, टॉयलेट हम लोग का इधर चला जाए तो vastu के हिसाब से सही भी होगा। ये बस लिविंग एरिया के सामने टॉयलेट होगा बट आपका vastu यहाँ पे ठीक हो जाएगा, स्टेयरकेस का भी ओके पोजीशन हो जाएगा, टॉयलेट का भी ठीक पोजीशन हो जाएगा, बाकी सब पोजीशन भी यहाँ पे ठीक हो जाएगा। तो ऐसे दोस्तों माइनर करेक्शन हम लोग कर सकते हैं vastu के हिसाब से। और एक जो चीज़ है यहाँ पे देख सकते हैं मास्टर बेडरूम तो आपका साउथ यहाँ पे West में है, साउथ West में आपका धैर्य लक्ष्मी का स्थान है, तो जो हेड है उनको माइंड में स्टेबिलिटी प्रोवाइड होता है, तो बेस्ट पोजीशन मास्टर बेडरूम के लिए यही है। उसका बाद ये जो बेडरूम है आपका जो लोकेशन आप देख सकते हैं ये जो है नॉर्थ West में, तो नॉर्थ West का जो बेडरूम है इसको आप as a guest room use कर सकते हो, ठीक है।
गेस्ट रूम यूज़ कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे जो स्टेयरकेस है देखिए आप अंदर है इस बिल्डिंग में, तो अंदर अगर स्टेयरकेस है मान लीजिए, इसका मतलब ये है कि ये लोग रेंट पे नहीं देंगे, जो भी यूज़र रहेंगे बिल्डिंग के रेंट पे नहीं दे सकते, एक फैमिली रहेगा। तो यहाँ पे इस बेडरूम को गेस्ट के लिए यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि नॉर्थ West का बेडरूम गेस्ट रूम के लिए अच्छा होता है, बिकॉज वो एयर एलिमेंट का पोजीशन होता है एंड एयर एलिमेंट का पोजीशन होने के कारण जो भी आपके गेस्ट आएंगे ज़्यादा दिन आपके घर में रुकेंगे नहीं। तो ये हो गया आपका vastu. उसके बाद आप vastu देखते हैं हम लोग आपका पोर्टिको का। तो यहाँ पे पोर्टिको का जो साइज़ दिया गया है, पोर्टिको का बेस्ट पोजीशन बिल्कुल नहीं है नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट। नॉर्थ ईस्ट में अगर आप पोर्टिको रखेंगे भी तो, तो उसको बहुत साफ रखना पड़ेगा एंड ओनली टू व्हीलर रखेंगे तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि आपका फोर व्हीलर यहाँ पे या हैवी कुछ यहाँ पे नहीं रखना चाहिए नॉर्थ ईस्ट में एज पर vastu. बट यहाँ पे हम लोगों के पास और कोई यहाँ पे ऑप्शन नहीं है। अगर आप देखेंगे प्रैक्टिकली भी आपको देखना पड़ेगा, यहाँ पे और कोई यहाँ पे ऑप्शन नहीं था। हम लोग यहाँ पे इसको साउथ ईस्ट में तो रख नहीं सकते थे बिकॉज साउथ ईस्ट में हमको किचन देना था। और अगर हम लोग इसको अगर घुमा के या साउथ में रखें, इधर से स्पेस रख के, तो काफ़ी सारा स्पेस बिल्डिंग का चला जाएगा। तो इस प्लॉट में परफेक्ट पोजीशन आपका पोर्टिको का पॉसिबल नहीं है। तो इस केस में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग कोशिश करेंगे पोर्टिको को ज़्यादा से ज़्यादा साफ़ रखने के लिए। और अगर आपका फोर व्हीलर बाहर रहता है तो ठीक है, अच्छा है, अगर अंदर भी रहता है तो उसको अच्छे से ढक के साफ़ सुथरा रखेंगे, कोई कचरा ना हो नॉर्थ ईस्ट में, उतना हम लोग ध्यान रखेंगे। तो थोड़ा सा जो vastu डिफेक्ट है वो थोड़ा सा आपका कम होगा। तो इतना हम लोग कर सकते हैं। फर्स्ट फ्लोर में जाएंगे, फर्स्ट फ्लोर में आप देख सकते हैं सेम हम लोग अरेंजमेंट करेंगे, टॉयलेट को इधर शिफ्ट कर देंगे, आपका स्टेयरकेस को इधर कर देंगे, जैसे नीचे था वैसे ही है। आपका यहाँ पे देख सकते हैं स्टोर है, स्टोर रूम है, उसके बाद स्टडी रूम है। तो नॉर्थ यहाँ पे देखिए ईस्ट में आपका स्टडी रूम है, तो ईस्ट, ईस्ट का जो स्टडी रूम है बहुत अच्छा होता है। और इस प्लॉट का ये है कि क्योंकि ये आपका East Facing है तो नॉर्थ ईस्ट में यहाँ पे बैल्कनी और पूजा रूम दिया गया। तो नॉर्थ ईस्ट का जो बैल्कनी होता है काफ़ी अच्छा माना जाता है, बिकॉज आपका सन के फर्स्ट रेज आती हैं तो उस बैल्कनी में बैठ के आपको एनर्जेटिक फील होगा और पॉजिटिव एनर्जी भी आपको मिलेंगे। तो यहाँ पे बैल्कनी एंड पूजा रूम यहाँ पे आपको मिल जाता है बढ़िया सा। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे जैसा अरेंजमेंट था मास्टर बेडरूम, टॉयलेट और, और एक बेडरूम का, यहाँ पे ऊपर भी आपका सेम अरेंजमेंट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे बेडरूम भी आपको मिल गया दो, उसके बाद आपका स्टडी रूम भी मिल गया, स्टोर रूम भी मिल गया और आपको एक यहाँ पे बैल्कनी भी मिल गया। तो ये था हम लोग का plan. तो अभी हम लोग डिस्कस करते हैं आपका vastu टिप। तो vastu टिप में वही हम लोग डिस्कस करेंगे। टॉयलेट के पोजीशंस पहले भी हम लोग बहुत बार देख चुके हैं टॉयलेट के पोजीशंस के बारे में। तीन टॉयलेट के पोजीशन हैं जो कि आपके बेस्ट होते हैं vastu के हिसाब से। ईस्ट ऑफ साउथ ईस्ट, यानी कि आपका जो साउथ ईस्ट है ये मान लीजिए आपका यहाँ पे ये साउथ है, ये ईस्ट है, ये जो 45 डिग्री में लाइन जा रही है साउथ ईस्ट है। तो साउथ ईस्ट के आपका राइट साइड में यहाँ पे ये जो डायरेक्शन है ईस्ट और साउथ ईस्ट के बीच में, उसके बाद आपका यहाँ पे साउथ और साउथ West, ये मान लीजिए साउथ West है जो रेड लाइन है, और आपका साउथ West से लेकर साउथ के बीच में, और आपका West ऑफ नॉर्थ West, ये तीन पोजीशन बेस्ट होता है। जनरली अगर ओवरऑल आप देखेंगे उतना ज़्यादा डिटेल डीप में नहीं जाएंगे तो साउथ और West में आप दे सकते हैं, ईस्ट या नॉर्थ जनरली टॉयलेट के लिए अवॉइड करते हैं, ये हमारा जनरली थंब रूल होता है। बट ये तीन जो पोजीशन है ये तीन आपका बेस्ट पोजीशन है टॉयलेट के लिए। तो ये था आज आपका हम लोग का vastu टिप। इंजीनियरिंग टिप में हम लोग बात करेंगे आपका शटरिंग के बारे में। दोस्तों अभी हम लोग जब ढलाई करते हैं तब शटरिंग मटेरियल यूज़ करते हैं।
आपका पट्टा लगाते हैं तो उसमें क्या है, उसमें हम लोग या तो अगर आपका प्लाई बोर्ड का है तो हम लोग लगाते हैं आपका पॉलीथीन, अगर आपका स्टील का है तो हम लोग लगाते हैं आपका अलकतरा यानी कि आपका पेंट। तो अगर हम लोग आपका प्लाई का बोर्ड यूज़ कर रहे हैं तो हम लोग को ये ध्यान रखना है, जब हम लोग आपका पॉलीथीन लगाएंगे तो पॉलीथीन आपका जो थिकनेस है उसका मोटा वाला हो। तो जनरली क्या होता है, हम लोग सस्ता पॉलीथीन खरीद लेते हैं, बट बाद में आपका वो, वो आप निकलने में दिक्कत होता है। जब आप डिशटरिंग कर लेते हो उसके बाद वो निकलने में दिक्कत होता है, तो चिपक जाता है। तो इसलिए अब मोटा पॉलीथीन होता है तो ईजिली आपका निकल जाता है। तो इस चीज़ को फ़ोटो और वीडियो से भी नेक्स्ट जो सीरीज़ है उसमें हम लोग एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। तो आज के लिए यही था हम लोगों का vastu टिप, और आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे डिस्क्रिप्शन में ज़रूर बताइए, एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी तक सब्सक्राइब कर लीजिए। जहाँ भी रहिए खुश रहिए एंड स्वस्थ रहिए। Bye bye.